Hi everyone, Aakash Kota अपने आप में एक बड़ा ही यूनिक फीचर लेकर Foundation को डेवलप करने जा रहा है। हालांकि Aakash ऑल ओवर इंडिया के अंदर अपने Foundation, अपने JEE और अपने मेडिकल में बहुत सिरमौर है, बहुत बड़े लेवल पे काम कर रहा है, लेकिन कोटा के अंदर हम मेडिकल में बहुत बढ़िया हैं और अब हमने Foundation और JEE मेंस एंड एडवांस में अपना एक नया डेवलपमेंट किया है और बहुत ही इनोवेटिव तरीके से हम बच्चों के लिए वर्क कर रहे हैं। हम जो ये Foundation के कोर्सेज शुरू कर रहे हैं जो है एट्थ, नाइन्थ एंड टेंथ के लिए, इसमें बड़े ही यूनिक फीचर्स हैं, क्योंकि बच्चा सिर्फ चौक और टॉक तक सीमित ना रहे। हम ये चाहते हैं कि बच्चा जो है वो बाकायदा बहुत सारे एक्सपेरिमेंटल तरीकों से अपने ब्रेन का पूरा यूज करते हुए सीखे और इस तरह से अपने पूरे कैलिबर का पूरा आंसर दे पाए। तो हमने उसमें क्या-क्या फीचर्स डाले ये मैं आप सभी से डिस्कस करना चाहता हूं, ताकि आपके नौनिहाल, आपके छोटे भाई बहन जो भी इस Foundation कोर्स कोटा के अंदर ज्वाइन करना चाहें, उनके लिए ये बेनिफिट हमेशा काम आएगा। तो देखिए इसके अंदर जैसे फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर कौन-कौन से सब्जेक्ट्स इनको प्रोवाइड करेंगे जो कि अपने आप में यूनिक है कि केवल साइंस ही नहीं, साइंस के अलावा जैसे साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ्स ये तो सब आएंगे ही, साथ में सोशल साइंस, साथ में इंग्लिश, साथ में मैथमेटिक्स, साथ में मेंटल एबिलिटी, साथ के अंदर आपका reasoning, इसके अलावा हमारा कंप्यूटर कोडिंग, ये सब के अंदर भी बहुत ज्यादा वर्क किया जाएगा। बच्चा स्कूल के अंदर ये सब करता भी है, लेकिन यहाँ जिस तरीके से कराया जाएगा वो प्योरली अपने आप में एक यूनिक फीचर है और वो है हमारे यहाँ पर विजुअलाइजेशन के थ्रू, प्रैक्टिकल्स के थ्रू और बहुत सारे ऐसे तरीके, ऐसे कंसेप्ट्स जो बच्चे को फन के साथ लर्निंग कराएंगे। अगर मैं आपसे कहूं कि हमारे स्टडी मटेरियल की बात करूं तो हमारे एट्थ में, नाइन्थ में एंड टेंथ में जो हम Foundation कोर्सेज में प्रोवाइड करेंगे, यहाँ पर आपके मॉड्यूल्स जो आपको ये सपोर्ट करेंगे इसको सक्सेस करने के लिए, उसमें आपके जनरली जैसे एट्थ की बात करूं तो साइंस और मैथमेटिक्स के दो मॉड्यूल्स होंगे और बाकी हम एसएससी, reasoning, इसके अलावा सोशल साइंसेज में माइक्रो असाइनमेंट है, मेंटल एबिलिटी है, आपके reasoning है, फास्ट ट्रैक है, ट्रिकोपीडिया है, इन सभी के अंदर या फिर competitive exam जितने Olympiad हैं, जितने भी आपके scholarship exams हैं, उन सब के लिए भी ये मॉड्यूल काम करेंगे। और सिर्फ ये केवल एट्थ के लिए नहीं है बच्चों, ये आपके नाइन्थ के अंदर भी इसी तरीके से कि जब आप नाइन्थ के अंदर आएंगे तो यही स्टडी मटेरियल आपको physics, then chemistry, then biology and mathematics के अलावा वही सेम एसएससी, reasoning, Olympiads, आपके जितने भी competitive exams हैं या जितने भी scholarship exams हैं, उन सभी के सभी के लिए आपको मॉड्यूल प्रोवाइड करेगा। यही सेम केस मैं आपको कहूंगा टेंथ के साथ भी है। आप टेंथ में भी देख सकते हैं कि टेंथ में यहाँ पर आप चेक करोगे केमिस्ट्री के साथ यहाँ बायोलॉजी है कॉम्पैक्ट फॉर्म में आएगा, साथ में आपका मैथमेटिक्स है, अगेन सेम आप चेक कर सकते हैं कि आपके मॉड्यूल सेकंड में जो कि आपके फिजिक्स, इंग्लिश, एसएससी वगैरह के भी मॉड्यूल्स होंगे, सेम वही उनके अंदर भी आपका competitive exams के लिए भी और साथ ही साथ आपके Olympiads या आपके scholarship exam के लिए भी। और आप सब ये अच्छी तरह जानते हैं कि हमारे आने वाले जो बच्चे हैं जो आगे ट्वेल्थ के बाद competitive exams में एंट्री करेंगे ट्वेल्थ के साथ भी, और वो है आपके NEET, that JEE mains और JEE एडवांस भी, उन सब के लिए ये एक अर्ली लीड बनकर आएगा। क्योंकि अगर बच्चा हमारा Olympiad या इस scholarship exams के अंदर सक्सेसफुल रहता है तो उसके इन्हीं सभी एग्जाम्स में सक्सेसफुल होने के भी कंप्लीट चांसेस रहते हैं।
अगर मैं बात करूं तो हमने अपने स्टडी मटेरियल के अंदर दो तरह के लेवल्स को यूज किया है। लेवल नंबर वन जो है हमारा, वो हमारे स्कूल या बोर्ड को फॉलो करेगा। आप स्कूल के अंदर, आपके बोर्ड के अंदर, जैसे एनसीईआरटी के अंदर जो सिलेबस में पढ़ते हैं वो सारा का सारा हमने लेवल वन के अंदर इनकॉर्पोरेट किया गया है। लेकिन जो हमारा लेवल नंबर टू है बच्चों, वो एक्चुअली एक तरीके से HOT, that means higher order thinking questions, यानी कि हाई लेवल के जो क्वेश्चंस हैं उन्हें भी शो करेगा, और जितने Olympiad में क्वेश्चंस आए हैं पीवाईक्यू की फॉर्म में या आने की पॉसिबिलिटीज हैं, जिनकी वैल्यूज अच्छे क्वेश्चन की फॉर्म में हम मानते हैं, वो सारे भी हम इसके अंदर इनकॉर्पोरेट करेंगे, जो हमारे बच्चों को मदद करेगा competitive exams के लिए। अगर मैं बात करता हूं कि लर्निंग विद फन, तो लर्निंग विद फन का मतलब होता है लर्निंग इज अ फन, ये भी अपन कह सकते हैं, क्योंकि हमारा जो ब्रेन है वो ब्रेन ऐसा है कि अगर हम फन के साथ किसी चीज को याद करते हैं तो हमारा ब्रेन अपने अंदर इस तरह से डेवलपमेंट करता है कि हमारी जो ग्रास्पिंग पावर है, बच्चे की जो ग्रास्पिंग पावर है, बच्चे की समझने की क्षमता है, वो एक्टिवेट हो जाती है। तो हम जितने भी अपने पढ़ाई के कंसेप्ट हैं उनको केवल थ्योरेटिकल या किताबी कीड़ा नहीं बनाएंगे। हमने डिसाइड कर रखा है कि हमारे जितने भी बच्चे हैं Foundation के, वो जनरली फन के साथ अपनी लर्निंग स्किल्स को डेवलप करेंगे। कैसे वो, अ, रिपीटेटिव स्किल्स को डेवलप करेंगे, कितने रैपिडली वो अपने आप को सिखाएंगे, ये सब हमने इसके अंदर शो किया है। इसके कारण वो आप सोच सकते हैं अपनी लर्निंग पावर को एनहांस करेंगे, मोटिवेटेड रहेंगे, ऑलवेज चीयरफुल रहेंगे। इसी तरीके से अगर हम बात करें फ्लैश कार्ड की, तो फ्लैश कार्ड के थ्रू लर्न कैसे होगा? फ्लैश कार्ड बिल्कुल हमने ताश की तरह बनाए हुए इस तरह के कलर्ड हमने कार्ड्स डेवलप किए हैं, जिसमें बच्चा क्या करेगा कि जो भी है उसका जो स्कूल का सिलेबस है, इवन आपके जो Olympiad का सिलेबस है, उन्हें हमने छोटे कार्ड्स के अंदर उनके फॉर्मूलाज को, उनके डायग्राम्स को, उनके छोटे-छोटे कंसेप्ट्स को हमने इस तरह से डिजाइन किया है कि वो उन कार्ड्स को जेब में भी रख पाएगा और साथ ही साथ उन कार्ड्स के थ्रू अपने न्यूरल कनेक्टिविटी को बहुत तेज कर पाएगा। तो ये फ्लैश कार्ड उस बच्चे के लिए बहुत बेनिफिशियल है। जब उसको लगेगा मुझे रिकॉल नहीं हो रहा, तुरंत जेब में से निकाला और कार्ड से वो चेक कर लेगा कि मुझे कौन सा वाला कंसेप्ट नहीं आ रहा, और इस तरीके से वो अपने कार्ड्स के थ्रू अपनी मेमोरी पावर को एनहांस करेगा। लर्निंग इज फन, इसी कंसेप्ट में हम कहेंगे एक्टिविटी बेस्ड एक्सपेरिमेंट, क्योंकि ध्यान रखिएगा जैसे मैंने पहले भी कहा था कि चौक और टॉक से दूर, क्योंकि चौक और टॉक का पुराना कंसेप्ट हो गया और अब कंसेप्ट है फिजिकल एक्टिविटीज का, जिन्हें कहते हैं एक्सपेरिमेंट, जिन्हें कहते हैं प्रैक्टिकल। तो अब बच्चा प्रैक्टिकल के थ्रू अपने आप को सिखाएगा। हमारी लैब के अंदर तो हम प्रैक्टिकल करते ही करते हैं, लेकिन साथ ही साथ हमने क्या कर रखा है, अपने मॉड्यूल्स के अंदर जो एक्टिविटीज हैं उनको क्यूआर कोड के थ्रू स्कैन करने पर हमें वो सीधा उस एक्टिविटी से कनेक्ट करेगा, जिसको बाकायदा हम वीडियो के थ्रू अपने आप को देख पाएंगे। जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल यहाँ पर देने जा रहा हूं कि हमारे एक सर ने किस तरीके से एक्सपेरिमेंट के थ्रू अपने कंसेप्ट को क्लियरिफाई किया। तो देखिए इसको बच्चों।
If I swing this jar and complete the circle, what do you think will happen? Will the water and jar fall or remain stuck with the board? Let's give that a try.
Can you explain this? To know the answers of such intriguing questions, download the Aakash Student app and scan the given QR code in class 9th and 10th modules.
अब आप देखो, आपने इसके थ्रू ये सीखा कि किस तरह से एक एक्सपेरिमेंट करके हम उस छोटे से टॉपिक को जो लर्न करते थे, हम उसको क्रैमिंग करते थे, हम उसको रटते थे, आप चेक कीजिए केवल एक्सपेरिमेंट के थ्रू आप ये सब सीख पाए। अब आप सोचिए बच्चों कि जैसे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल दूं कि मैग्नेटिक लाइंस को हम सब पढ़ते हैं कि हमारे मैग्नेट के अंदर नॉर्थ एंड साउथ से आपकी मैग्नेटिक लाइंस निकलती है, लेकिन सोचिए अगर ये हमें प्रैक्टिकली दिखने में आ जाए, जबकि आप कहोगे सर मैग्नेटिक लाइन कैसे दिखाई देगी? दिखाई देगी आपको, कैसे दिखाई देगी? जैसे हम क्या करें कि जो जॉनसन का बेबी ऑयल आता है, अगर हम उसके अंदर आयरन फिलिंग्स डाल दें, आयरन का पाउडर डाल दें और उसे शेक करके उसके सस्पेंडेड पार्टिकल के ऊपर हम मैग्नेट फिक्स कर दें, तो क्या होगा, उससे मैग्नेटिक लाइंस डेवलप हो जाएंगी और वो हमें बिल्कुल उस ऑयल के अंदर सस्पेंडेड पार्टिकल की फॉर्म में दिखाई देगी जो आयरन के छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं। तो सोचिए हम जो पढ़ते हैं, हम जो लर्न करते हैं, अगर वही एक्सपेरिमेंटली हमारे सामने आ जाए तो सोचिए हमारे, हमारी जो मेमोरी पावर है वो कितनी ज्यादा काम करेगी, हमें लॉन्ग लास्टिंग वो हमेशा याद रहेगा। हमारे फाउंडेशन के अंदर इसी तरीके से हम वर्क कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर, तो यहाँ पर आपकी जो एक्टिविटीज रूम के अंदर है वो हम लैब की जो कंसेप्ट है उनको रूम के अंदर भी परफॉर्म करेंगे। केवल ऐसा ही नहीं कि हम वीडियोस के थ्रू ही बच्चे को एक्सपेरिमेंट शो करेंगे, हम अपनी लैब्स के अंदर, अपने क्लासरूम्स के अंदर, अपनी लेबोरेटरीज के थ्रू, हमारे इक्विपमेंट्स के थ्रू, हमारे एपरेटस के थ्रू हम क्या करेंगे, उस बेसिक कंसेप्ट को बाकायदा आपके सामने परफॉर्म करेंगे। और हम केवल परफॉर्म नहीं करेंगे, बच्चा खुद अपने हाथ से ये परफॉर्म करेगा। तो सोचिए जब बच्चा उसमें खुद इन्वॉल्व होगा, उसके एबीसीडी को समझेगा, तो सोचिए इस कंसेप्ट के थ्रू उसकी लर्निंग पावर कितने हाई लेवल पर हो जाएगी। आज के समय में अगर हम देखते हैं तो बच्चों के अंदर जो लर्निंग पावर है वो इतनी इंपॉर्टेंट रह, रह नहीं पाई, वो उस लर्निंग पावर को हाई लेवल तक ले जाए तो उसके लिए जरूरी है कि वो अपने विजुअलाइजेशन के साथ साथ इन प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स को भी समझे। अब आप देखिए इसके अंदर लर्निंग इज फन की कैटेगरी के अंदर ही हम लेने जा रहे हैं knowledge bite, that is K B. Knowledge bite क्या है? एक मंथली मैगजीन है और ये मैगजीन हम कैसे करते हैं कि जो हम पूरे मंथ पढ़ाते हैं और उसके अंदर जो जो टॉपिक्स हमने कवर किए उन सभी का अपने बच्चों के लिए हम बाकायदा क्रॉसवर्ड देते हैं, बाकायदा उसके अंदर पिक्टोरियल कॉलम मैचिंग करते हैं। तो इस तरीके से बच्चा अपने मैगजीन के अंदर अपने साइंस के थ्रू, अपने सिंबल्स के थ्रू उन्हें पहचान के उन्हें सॉल्व करता है, तो अपने लर्निंग के सारे एस्पेक्ट्स को यूज कर पाता है। तो ये जो एक्टिव लर्निंग है वो हम इस नॉलेज बाइट के थ्रू शो करते हैं। इसी सीक्वेंस में अगर अपन देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर हम, आ, जितने भी चैप्टर्स हैं इसी लर्निंग इज फन के कंटिन्यूटी में, और वो है पीपीटी के थ्रू हमारी लर्निंग। और ये जो फन लर्निंग है, हम इसमें जो भी टॉपिक्स हैं उन्हें हम पीपीटी या पावर पावर प्रेजेंटेशन के थ्रू क्लियरिफाई करते हैं। तो सोचिए बच्चे की जो विजुअलाइजेशन पावर है, अपनी इमेजिनरी पावर है, वो इतने बढ़िया तरीके से एनहांस होती है कि बच्चे को अगर रात को उठा के भी पूछ लो कि बच्चे उसके अंदर क्या आएगा, तो वो बिल्कुल विजुअलाइज करके इसे रिकॉल कर पाएगा। हम ये चाहते हैं कि बच्चा रिकॉल करने की पावर को एनहांस कर पाए और ये हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
और इसी कंसेप्ट के अंदर अगर हम देखें यहाँ पर, तो ये जो आपका वर्कशॉप है, हम जो वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करने करते हैं, उन वर्कशॉप का जो हमारा कंसेप्ट है ये कि जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, जितने भी Olympiads हैं, जितने भी आपके स्कॉलरशिप्स एग्जाम हैं, उनकी वर्कशॉप को ऑर्गेनाइज कराया जाए। और इसके अंदर हमारे सारे Olympiad भी हैं, साथ ही साथ हमारे NSE, JS, JS भी हैं, क्लियर, IOMS भी हैं, IOE भी हैं। इन सब के ऊपर, NTSE के ऊपर भी हम वर्कशॉप क्रिएट करते हैं, जिसके कारण बच्चों के अंदर बाकायदा एक दूसरे से कंपटीशन के थ्रू ये डिस्कशन होता है ग्रुप का, इसके ऊपर बाकायदा उनके क्वेश्चनिंग की जाती है, उन पर क्यूज डेवलप की जाती है। इस वर्कशॉप के थ्रू बच्चे अपनी पावर को हाईलाइट करते हैं, अपने आप को हाईलाइट करते हैं। इसी सीक्वेंस में यदि हम आगे चलें तो हमने इन बच्चों के सपोर्ट के लिए अपनी लाइब्रेरी का डेवलपमेंट भी किया है। सिर्फ लाइब्रेरी नहीं, हम इनके लिए बाकायदा अपना आई ट्यूटर भी डेवलप कर चुके हैं। अगर कोई बच्चा किसी टॉपिक के अंदर मान लो फिर भी वीक रहता है, तो वो आई ट्यूटर के अंदर अपनी नॉलेज लैब में जाकर वापस से अपने उस टॉपिक को रिकॉल कर सकता है, या उसका कोई छोटा सा पॉइंट जिसमें वो हिच कर रहा है। पहली बात तो हम किसी भी कॉर्नर पर उस बच्चे को हिच नहीं करने देंगे, क्योंकि हम इस तरह का डेवलपमेंट करेंगे कि बच्चा अपनी प्रॉब्लम को क्लियरिफाई करे, वो खुद से स्ट्रगल ना करे। लेकिन फिर भी बाई चांस हमारा एक परसेंट बच्चा भी ये सोचता है कि नहीं मैं खुद के लेवल पे एक बार करके देखता हूँ, तो उस लेवल पे हम उस नॉलेज लैब में जो हमने आई ट्यूटर के थ्रू लिया है, उसमें वो बच्चा जाकर अपने उस टॉपिक को जो उसका छूट गया है या वो अर्ली लीड लेना चाहता है, पढ़ना चाहता है, हमने सारे लेक्चर्स का संग्रह करके रखा हुआ है। एक कलेक्शन है बहुत बढ़िया वाला, जहां बच्चा इस पावर को जनरेट करेगा अपनी, क्योंकि बच्चा खुद खोजेगा, वो डिस्कवर करेगा अपने आप को। सिर्फ इतना ही नहीं है, हमने यहाँ पर अपना एक डाउट क्लियरेंस और रेमेडियल का सेक्शन भी शो कर रखा है। हमारे जितने भी टीचर जो क्लासेस में पढ़ाएंगे वो नो डाउट अपने फ्री टाइम के अंदर अपने काउंटर्स पर अवेलेबल होंगे, जिससे बच्चे को अगर पर्सनली किसी तरह की प्रॉब्लम है और बच्चे में कोई हिच है जो क्लास में वो क्वेश्चन नहीं कर पाया, वो सारे के सारे पॉइंट हम अपने बच्चे को अपने काउंटर पे अवेलेबल कराएंगे, क्योंकि हम जानते हैं हमारा टीचर बच्चे की साइकोलॉजी को समझता है, वो ये जानता है फेस रीडिंग करके कि हमारा बच्चा किस जगह पे डाउन हो रहा है, हमारे बच्चे में किस जगह पर हिच आ रही है। तो ऐसे डाउट काउंटर क्या होंगे कि बच्चा जब निकल रहा होगा तो हम उसे बुलाकर कह सकते हैं बच्चे आपकी प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है, और उस वाली प्रॉब्लम को हम वहीं सॉर्ट आउट करेंगे। ये हमारे टीचर्स की जो खासियत है, हम वहां पर डाउट काउंटर्स पे उसको एज ए रेमेडी यूज करेंगे। इसके अलावा आप मैं बताऊं कि अब तक हमारे Aakash में जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, केवल JEE मेंस, JEE एडवांस या मेडिकल ही नहीं, हमारे Olympiads में भी बहुत अच्छा वर्क किया है हमारे बच्चों ने। तो मैं आपको उन्हीं रिजल्ट से एक बार रूबरू कराना चाहता हूं। तो देखिए इसके अंदर हमारे बहुत सारे बच्चे जो NTSE या Olympiads के अंदर अपना जो वर्क करके आए, वो सारा का सारा वर्क, उनके रिजल्ट्स जो कि कन्वर्ट हुए केवल उनके Olympiad में नहीं, उनके आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम किसी मेडिकल में आज अच्छे से अच्छे डॉक्टर्स या अच्छे से अच्छे मेडिकल कॉलेज में वो पढ़ के जा चुके हैं या वो स्टडी कर रहे हैं, और अब जो आने वाले हैं वो उनमें स्टडी करेंगे। और सिर्फ ये केवल मेडिकल ही नहीं, हमारे इंजीनियरिंग, IITs, NITs सभी के अंदर वो बच्चे परफॉर्म कर रहे हैं ऑल ओवर वर्ल्ड।
ये आप रिजल्ट देख सकते हैं बच्चों। आज आपने ये जो समय दिया और इसको समझा, और ध्यान रखिए कि ये सब नॉलेजेस जो हमने आपको दी, ये सारी इंफॉर्मेशन जो आपको दी, ये आपके छोटे भाई बहनों, आपके बच्चों के लिए एक बेहतर भविष्य के ओर ले जाएगी। हम सब मिलकर ये पिरामिड बना सकते हैं, ये ट्रायंगल बना सकते हैं, क्योंकि हमारे और आपके बीच में बच्चा है जो एक ट्रायंगल के अंदर है और हमें इन तीनों ट्रायंगल के कॉर्नर्स को संभालना है। थैंक्स, धन्यवाद।